आज इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी पतना सिटी द्वारा जिस तरह देश के प्रधार मंत्री ने एक संकल प्लिया है पूरे भारत पूरे देश दोहजार पचीस तक टीवी मुक्त अभियान के तहत टीवी को भागाना है आज पतना सिटी इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी के साखा के द्वारा टीवी मरीजों के बीचे पूस्टिक अहार का बितन किया गया इस पूरे कार्टर में देखेगा तो भिहार विदान सभा के अध्यक्षे स्री इन्दन की सोड़ी आदब जी पतना सिटी आज कह सकते हैं कि जो भी टीवी मरीज से जूज रहे हैं उनके लिए पूस्टिक अहार का बितन किया गया है प्रदामन्तिय टीवी मुक्त भरत अभीा बियान कंतरगत गोद लिये गया टीवी मरीज के बीत आप कह सकते हैं कि अगना पर नहीं त्किल आप देखते हैं और क्या कुछ करा है मानिए आज का तीथिगण इतने भी यहां आयवे आवरादुख है, जब ताकाती अभी दंड़ नकोर्वाद रेखते हुए. इंदियन इतने को साइटलिंग के तन आपके लिए, सब अपने हैं से जब लेते हैं। हमारे वीच, हमारे पेटरॉन, हमारे अभी लावर, डॉक्सीरी कारेटर्ण की आईए साथ इस कारेटर्ण में सच्छी नातर नुमा देए गर्यच्न बज़ा है ने किस सब्सके दो कि अधिकने कर दो कि हैं जा आपिछ अधिया आप कर दो ए और जा वर्गान आप जातर जेकर के अधिया जाने कह समय करेंर दो कि रखते हैं लेकि माने प्रदाम दिस नरेंद मुदी जी ने दोजार पचीस तक टीवी मुक्त भारत बनाने का संकल्प लिया था और उसके तहट जहां अस्पतालों में टीवी की सभी दवाईयां फुरी अपकॉट मिलती है वह साथ साथ उन्हों देशवासियों का हवान किया था कि टीवी मरीजों को गोद लेने का काम करें और उनके पौश्टी काहर में अपना युगदान देने का काम करें उनके इस आहवान को देखते हुए बिहार के महाम हिबराजपाल महुदाय ने भी इसको पूरा करने का संकल दिया और उन्हों ने रेटको स्वसाइटी को भी इस बात का अग्रह किया कि हम इसको ओन करें पौश्टी रेटको स्वसाइटी ने स्वाविक रुप से इसमें बड़ सवर्कर कि हिस्सा लिया और आप देख रहे हैं कि हर महीने स्वाविक रेटको स्वसाइटी के मादम से और उनको हर महीने हम पौश्टी का हर वित्रंग का आयोजन किया गया था मामनीए अद्यक्ष महोदे ने सारी बातें विस्तार से बता दी या जो कारिक्रम किया जा रहा है या बहूत इस तरह जारी रहे Ben